हेई गाइस वेलकम बैक टू सीए नॉलेज वर्ट शॉर्ट सब्डेट आज हम बात करेंगे डिड़क्शन्स अंडर सेक्षन एटी आईएसी जो की है डिड़क्शन्स फॉर न्यू स्टाटप्स तो इसके लिए एलिजिबल अससी है कंपनीज और एललपी जो की एंगेस्ट ह उनका जो turnover है पिछले financial years में 100 crore से लेस होना चाहिए और उनको IEMBC से certificate भी मिला होगा तो ही वो eligible अससी कहलाते हैं और eligible होते हैं deductions claim करने के लिए under section 80 IAC तो चलिए जानते हैं amount of deductions के बारे में तो जो भी profit derive किया होगा ये status इछले 10 consecutive years से आपको किसी भी 3 consecutive years के profit को choose करना होगा उसी 3 consecutive years के profit का 100% deductions ये लोग ले सकते हैं